वेलकम टो में चैनल तो आज हम बात करेंगे टोब फाइब बेस्ट ओनलाइन फोटो एडिटर वेबसाइट्स के बारे में तो आप वीडियो के साथ बने रही है और वीडियो को एंड तक जरूर देखिए ज्यादा वक्त ना लेते हुए बढ़ते हैं वीडियो की और मेरा नाम है जस्पृत सिंग और आप देख रहे हैं जस्ट सेनी प्रोडक्शन तो चलो शूरू करते हैं तो आज की इस वीडियो में जो नमबर फाइब की फ्री ओनलाइन फोटो एडिटर वेबसाइट है उसका नाम है befunky.com तो बात करें अगर इस वेबसाइट के बारे में तो आप लोगों को इस वेबसाइट में बहुत से ओप्शन मिल जाते हैं जैसे कि आप लोग स्क्रीन पर देखी रहे हैं आप लोगों को इस वेबसाइट में फ्रेम्स, ओवरलेज, ग्राफिक्स, टेक्स्ट, टेक्च्चर्स, एडिटिंग, टचप, बहुत से ओप्शन आप लोगों को देखने को मिल जाकते हैं इसमें, तो कुल मिल आकर बात करें तो आप लोगों का एडिटिंग का एक्सपिरियंस बहुत ही अच्छा रहने वाला है तो आप लोगों सिंपली सा करना तो कुछ नहीं है, आप लोगों को इस वेबसाइड में अपनी जीमेल के साथ साइन इन कर लेना है, तो साइन इन के बाद आप इस फोटो एडिटर वेबसाइड में सारे ओप्शन्स को बहुत ही अच्छी तरह से यूज़ कर सकते हैं तो बात करें सेविंग के उप्शन्गी तो आपने सेव एस परन्जेक पे क्लिक करना है, सेव एस परन्जेक्ट में आपको सेव का उप्शन मिलेगा, तो आप उसे क्लिक करके बहुत ही अच्छी कॉ collaborate कि इस एडिट फोटो को सेव कर सकते हैं तो बढ़ते हैं अपनी नेक्स्ट फोटो एडिटर वेबसाइट की और आज की इमेज एडिटर वेबसाइट में जो हमारी नमबर फोर पर वेबसाइट स्टेंड करती है उसका नाम है ओनलाइन इमेज एडिटर तो गूगल पे आपने ओनलाइन इमेज एडिटर डोट कॉम को ओपन करने के बाद अपनी जीमिल आईडि की साथ साइन इन कर लेना है साइन इन करने के बाद आप इस वेबसाइट में बहुत ही अच्छी एडिटिटिंग कर सकते हो दोस्तों इस वेबसाइट में भी आपको बहुत से अच्छे अच्छे फीचर्स देखने को मिल जाते हैं बेसिक्स में रिसाइज, क्रोप, एड टेक्ट, प्रोटेट फ्लिप, कलर चेंज, बोडर, राउंड कोरनर, फोटो फ्रेम, इमेज इन टेक्ट और एडवांश में ट्रांस्पेरेंसी, ओवरले, कट शेप, स्पीच बबल्स जैसे काफी फीचर्स देखने को मिल जाते हैं और एनिमेशन में भी आप स्क्रीन पे देखी रहे हैं कि आपको बहुत से उप्शन देखने को मिल जाते हैं सारे features को देखने की बाद पता चलता है कि website बहुत ही अच्छी है तो बढ़ते हैं अपनी अगली website की और photo editing websites में जो number 3 पर website आती है वो है canva.com website को आप लोगों ने अपनी Gmail के साथ sign in कर लेना है website sign in करने के बाद कुछ इस तरह का home page है canva.com का home page पे आप लोगों को designs में canva.com बहुत सारे options दे देती है जैसा आप लोग screen पे देख रहे हो बात करें editing page की तो editing page पे आप लोगों को बहुत सारे options दे देती है जैसे कि elements, text, videos, background, photos इस website में आप लोगों को edit करने में ज़्यादा दिक्कत नहीं आएगी क्योंकि इस website में सारे options बहुत ही असान तरीके से दिखा रखे हैं सारे options बहुत ही easy way में दे रखे हैं editing करने में आपको ज़्यादा दिक्कत नहीं आएगी edit photo save करने के लिए आपको right corner पे download को option दे रखे हैं उस पे click करने के बाद आप अपनी photo को save कर सकते हैं तो बढ़ते हैं अपनी next website की ओड़ photo editing websites की इस वीडियो में आज की हमारी जो number two पे website आती है वो है photo.com तो website के homepage पे आने के बाद आप लोगोंने website में sign up कर लेना है तो कुछ इस तरह का homepage है इस website का चलते है editing page पर तो editing page पे आप लोगों को बहुत से effects मिल जाते हैं तो editing page पे आप लोगों को left side सारे options मिल जाते हैं इसमें बहुत अच्छे अच्छे fonts मिलेंगे आप इस website की जरीए बहुत ही अच्छी editing कर सकते हैं इस website में तकरीबन तकरीबन सारे options available हैं बहुत ही अच्छे अच्छे frames दे रखे हैं बात करें saving के option तो website में उपर वाली site save का option दिख रहा है save के option पे आप लोगों ने click करना है तो उसमें click करने के बाद नीचे download का option आ रहा है तो आपने उससे download कर लेना है अपनी edit image को तो बढ़ते हैं अपनी अगली website की और जो top 5 photo editing websites में से नमबर 1 की website है वो है pixel art यह है the world's number 1 online photo editor जैसा कि आप देख रहे हैं website का home page simple सा है लेकिन website के अंदर एक से एक feature दे रख है तो बात करें editing page की left side पे आप लोगों को सारे options मिल जाते हैं और अगर आप लोगों ने website नहीं उसकी अब तक तो guys एक बार please इस website को use करके देखिए यह website बहुत ही अच्छी है इसमें सारे के सारे effects दे रखे हैं बहुत ही अच्छे fonts दे रखे हैं बहुत ही अच्छे अच्छे effects दे रखे हैं यह website number 1 website है और इस website को मैं भी यूज़ करता हूँ बात करें saving के option जी तो नीचे वाली साइट save का option मिलता है उस पे click करने के बाद आपको उसके अंदर download option मिलेगा तो उसके अंदर आप अपने edit image को download कर सकते हैं आज के लिए इतना ही अगर आप लोगों को यह वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए